नमस्कार, मैं हूं नरेश वत्स और मेरे साथ इस समय गोपाल कृष्ण अग्रवाल जी हैं, जो कि राष्ट्रीय प्रवक्ता है भारतीय जनता पार्टी और आर्थिक मामलों पर पकड़ रखते हैं। सर, आज जानना चाहूँगा कि COWE का जो haryana चैप्टर शुरू हुआ है, सरकार लगातार कोशिश कर रही है कि महिला उद्यमियों को आगे लाया जाए, लेकिन अभी तक जो एक दशक पहले आर्थिक जनगणना हुई थी उसमें 14% तक का ही महिला उद्यमी थे। कैसे बढ़ा रही है सरकार इनको?
देखिए, अगर पिछले 10 वर्ष का कार्यकाल मोदी जी का देखें तो उनका यह फोकस रहा है कि उनकी स्कीम्स में महिलाओं का बहुत महत्वपूर्ण स्थान रहे और सबसे पहला महत्वपूर्ण विमेन एंटरप्रेन्योरशिप के डेवलपमेंट के लिए ये जो स्टैंड अप इंडिया जो स्कीम चलाई सरकार ने, तो वह उसमें महत्वपूर्ण था कि उसमें महिलाओं का बहुत बड़ा योगदान उन्होंने एनविसाज किया था और उन्होंने कहा था कि पूरे देश में लगभग 1,25,000 महिला उद्यमियों को फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाए। सरकार ने चाहे सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से 60,000 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को माध्यम बनाया। ये अब कोऑपरेटिव सेक्टर के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्र के हैंडीक्राफ्ट्स और महिला उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए बहुत सरकार काम कर रही है। मुझे लगता है कि ये जो कोवी संस्था है, कॉन्फेडरेशन ऑफ विमेन एंटरप्रेन्योर्स, ये बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। मैं इनके ये मेरा दूसरा कार्यक्रम यहाँ रहा है और आज ये haryana चैप्टर का ये उद्घाटन जो हो रहा है, इसमें मुझे पार्टिसिपेट करते हुए विशिष्ट अतिथि के नाते बहुत ही अच्छा लग रहा है, क्योंकि यह जो महिलाओं की स्किलिंग, कैपेसिटी बिल्डिंग, उनके मार्केटिंग सपोर्ट, उनके फाइनेंशियल नीड्स को, ट्रेनिंग को और अल्टीमेटली देश की जो छोटे छोटे उद्यमी हैं, यानी हैंडीक्राफ्ट्स को लेकर उनके अलग अलग चीज़ों को, देश के जो कल्चरल कंटेंट है उसको भी बढ़ावा देते हुए उनको सशक्तिकरण का मार्ग प्रशस्त कर रही है। सिडबी इनके सपोर्ट में साथ खड़े हुए हैं और भी यह संस्था पूरे देश में, जैसे बताया कि 14 प्रदेशों में, तो इनका बहुत बहुत अभिनंदन। और आज haryana की जो टीम है रुचिता बंसल जी के नेतृत्व में, उनको बहुत बहुत बधाई।
एक आखिरी सवाल है, बजट आने वाला है, किस तरह से जो आर्थिक तरक्की है उसको रफ्तार दी जाएगी और खासकर हम महिलाओं की ही बात करें?
देखिए, प्रधानमंत्री जी ने पार्लियामेंट में भी कहा कि जो मोदी 3.0 ये है, जो तीसरा टर्म है, यहाँ पे आर्थिक सशक्तिकरण, आर्थिक विकास को बहुत महत्वपूर्ण इसमें स्थान दिया जाएगा और रिफॉर्म्स की बहुत ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ाई जाएगी। सोशल वेलफेयर तो एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा रहता ही है सरकार का, लेकिन अगर भारत को ग्लोबल लीडरशिप अटेन करना है तो आर्थिक रूप से मजबूत होना आवश्यक है, और उसमें अगर महिलाओं का योगदान, फाइनेंशियल इंक्लूजन नहीं होगा तो वह भी सफलता प्राप्त नहीं होगी। इसलिए महिलाओं का सशक्तिकरण, उनका आर्थिक संपन्नता, उनका सभी प्रकार का डेवलपमेंट सरकार के ध्यान में है। और मुझे लगता है कि महिलाओं के लिए भी बहुत तरह की चीज़ें सरकार इस बजट में लेके आएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया Broadcast Mantra से बात करने के लिए। और आधी आबादी को ही उस तरक्की में, भारत की आर्थिक तरक्की में आगे ले जाने के लिए काम हो रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही। आप बने रहें Broadcast Mantra के साथ।